हेलो जी, आज हम बनाएँगे पालक और आलू की टेस्टी सी सब्ज़ी। सबसे पहले हम पालक को बॉईल कर लेंगे अच्छे से। फिर हम गैस को बंद करेंगे और उसे हल्का ठंडा करेंगे। फिर उसकी प्यूरी तैयार कर लेंगे और अब हम उसकी प्यूरी तैयार कर लिए, सब्जियाँ भी कट करके रख लिए हैं। और अब हम गैस पे चढ़ाएँगे कढ़ाई को और उसे गर्म करेंगे। फिर उसमें तेल डालेंगे। तेल को गर्म करने के बाद उसमें दो कटी हुई आलू डालेंगे, उसे अच्छे से डीपली रेड फ्राई करेंगे। जब आलू आपकी रेड हो जाए तो उसे निकाल लेंगे कढ़ाई से और अब उसी बचे हुए तेल में हम डालेंगे खड़े मसाले, जीरा और पत्ता और उसमें डालेंगे हरी चॉप की हुई मिर्च और उसमें अदरक लहसुन को कूट के डाल देंगे हम और उसमें डालेंगे हम प्याज चॉप किया हुआ दो प्याज डालेंगे और उसे अच्छे से हल्का ब्राउन होने तक भुनेंगे। फिर उसमें टमाटर डालेंगे, उसे भी भुनेंगे और यहाँ मसाले जो आपके किचन में बे, बेसिक मसाले यूज होते हैं वो हम डालेंगे और थोड़ा सा गरम मसाला भी रहेगा और वो भी डाल के अच्छे से भुनेंगे। फिर उसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे और फिर हम पालक की प्यूरी डाल के अच्छे से भुनेंगे दस मिनट तक और उसमें आलू डाल देंगे। फिर भी फिर उसे अच्छे से भुनेंगे, अच्छे से भुनेंगे और उसे ढक देंगे सब्ज़ी को। और फिर हम दस मिनट बाद देखेंगे ऐसे बॉईल होने लगा है। फिर उसमें हल्का पानी मिलाएँगे और फिर उसे चलाकर हम भुनेंगे और अब ढक के दस मिनट तक भून के फिर उसे हम देखेंगे सब्ज़ी हमारी तैयार हो गई है। और अब हम गैस को बंद करेंगे और धनिया से गार्निश करेंगे सब्ज़ी को। सब्ज़ी आपकी रेडी है और उसे रोटी या चावल के साथ खाइए। सब्ज़ी बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी बनी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you ji.